नवीनतम विकास में स्थानीय अधिकारियों के अनुसार ब्राजील के सबसे दक्षिणी राज्य रियो ग्रांडे डो सुल में विनाशकारी बाढ़ से मरने वालों की संख्या बढ़कर सत्तावन हो गई है। दर्जनों लोग लापता हैं क्योंकि पूरे क्षेत्र में बाढ़ का कहर जारी है। रियो ग्रांडे डो सुल में नागरिक सुरक्षा प्राधिकरण ने बताया कि सड़सठ लोग अभी भी लापता हैं, जबकि बत्तीस हजार से अधिक लोग अपने घरों से विस्थापित हो गए हैं। तूफान ने उरुग्वे और अर्जेंटीना की सीमा से लगे राज्य के चार सौ सत्तानवे शहरों में से लगभग दो तिहाई को प्रभावित किया है। बचाव प्रयासों में सहायता के लिए सैन्य कर्मियों को तैनात किया गया है। ब्राजीलियाई लोग बढ़ते बाढ़ के पानी से बचने के लिए छतों पर शरण ले रहे हैं। अधिकारियों ने निवासियों से सतर्क रहने और बाढ़ जारी रहने के कारण निकासी आदेशों का पालन करने का आग्रह किया है।